दोस्तों, आज मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स की टीम के बीच आईपीएल का अड़तीसवां बड़ा मुकाबला खेला गया, जहां इस बड़े मैच में मुंबई ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। और दोस्तों, उनका यह फैसला आज बेहद ही खराब साबित हुआ, क्योंकि इस मैच में राजस्थान की शानदार गेंदबाजी के आगे मुंबई की हालत पूरी तरह खराब हो गई थी, क्योंकि छह रन के स्कोर पर ही उनके दोनों सलामी बल्लेबाज आउट हो गए थे। जहां पहले छह रन के स्कोर पर ट्रेंट बोल्ट ने रोहित शर्मा को आउट कर दिया था और रोहित छह रन बनाकर आउट हुए थे। तो अगले ही ओवर में Sandeep Sharma ने ईशान किशन को आउट कर दिया था और ईशान तो अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। जहां इसके बाद मुंबई को तीसरा झटका भी 20 रन के स्कोर पर Sandeep Sharma ने देकर सूर्य कुमार यादव को आउट कर दिया था और सूर्या 10 रन बनाकर आउट हुए। जहां इसके बाद तिलक वर्मा ने मुंबई की पारी को संभाला और इस मैच में शानदार बल्लेबाजी करी, तो उनका साथ इसके बाद थोड़ी देर तक मोहम्मद नबी ने निभाया। इसके बाद इन दोनों बल्लेबाजों ने मुंबई का स्कोर 50 रन के पार पहुंचाया, लेकिन इसी बीच बावन रन के स्कोर पर मोहम्मद नबी को चहल ने आउट कर दिया और दोस्तों नबी 23 रन बनाकर आउट हुए और इस विकेट के साथ चहल ने अपने आईपीएल करियर में पूरे 200 विकेट पूरे कर लिए हैं। जहां इसके बाद बल्लेबाजी करने निहाल वदेरा उतरे और दोस्तों निहाल वदेरा ने इस मैच में मुंबई की पारी को काफी तेजी से आगे बढ़ाया और इसके बाद इन दोनों बल्लेबाजों ने यहां से निन्यानवे रनों की शानदार पार्टनरशिप करी और दोस्तों मुंबई का स्कोर डेढ़ सौ रन के पार पहुंचाया। जहां इसी बीच तिलक वर्मा ने अपना अर्धशतक पूरा कर लिया था। तो दोस्तों दूसरी तरफ खड़े निहाल वदेरा जब अपने अर्धशतक से केवल एक रन दूर खड़े थे, तभी ट्रेंट बोल्ट ने उन्हें आउट कर दिया और दोस्तों निहाल वदेरा केवल 24 गेंदों में चार छक्के तीन चौकों की मदद से उनचास रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हुए। जहां इसके बाद बल्लेबाजी करने कप्तान हार्दिक उतरे, लेकिन हार्दिक केवल 10 रन बनाकर आवेश खान की गेंद का शिकार बने। जहां इसके बाद तिलक वर्मा भी Sandeep Sharma की गेंद पर पैंसठ रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हो गए थे। तो इसके बाद एक बार फिर से मुंबई के धड़ाधड़ विकेट गिरे और टीम डेविड इसके बाद केवल तीन रन बनाकर आउट हुए। और दोस्तों इस तरह मुंबई की टीम 20 ओवर खेलकर एक सौ नवासी रन बना पाई थी नौ विकेट के नुकसान पर। जहां इस मैच में राजस्थान की तरफ से Sandeep Sharma ने कमाल की गेंदबाजी करते हुए अपने चार ओवरों में केवल 18 रन देकर पांच विकेट अपने नाम किए थे। तो ट्रेंट बोल्ट को दो विकेट हाथ लगी थी, तो आवेश और चहल ने भी एक एक विकेट लिया था। अब दोस्तों राजस्थान को ये मुकाबला जीतने के लिए 180 रन बनाने थे और जब इसके बाद राजस्थान की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर दोस्तों इस मैच में राजस्थान की शुरुआत काफी धुआंधार अंदाज में रही थी। जहां इस मैच में जायसवाल आज के मैच में कमाल की लय में दिख रहे थे, तो जॉस बटलर भी एक के बाद एक बड़े छक्के चौके मार रहे थे और इन दोनों बल्लेबाजों ने पहले विकेट के लिए ही चौहत्तर रनों की शानदार पार्टनरशिप कर ली थी।
लेकिन चौहत्तर रन के स्कोर पर पीयूष चावला ने जॉस बटलर को क्लीन बोल्ड मार दिया था और बटलर 35 रन बनाकर आउट हुए। जहां इसके बाद बल्लेबाजी करने कप्तान संजू सैमसन उतरे और दोस्तों इसी बीच जायसवाल ने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए 31 गेंदों में अपने 50 रन पूरे कर डाले थे। और दोस्तों इसके बाद तो इस मुकाबले में जायसवाल ने काफी बड़े-बड़े छक्के मारे और इस मैच को दोस्तों पूरी तरह राजस्थान के हाथ में लाके रख दिया था। और दोस्तों इसके बाद इन दोनों बल्लेबाजों ने इसके बाद राजस्थान का एक भी विकेट नहीं गिरने दिया था। और इसके बाद जायसवाल ने उनसठ गेंदों का सामना करने के बाद अपना शतक भी पूरा कर डाला था। और दोस्तों उनका ये आईपीएल का दूसरा शतक हो चुका है। और इसके बाद दोस्तों जायसवाल ने चौका लगाकर इस मुकाबले में राजस्थान को पूरे 9 विकेटों से जीत दिलवा दी थी। जहां इस मैच में जायसवाल 60 गेंदों में 7 छक्के 9 चौकों की मदद से 104 रनों की शानदार पारी खेलकर not out रहे थे। तो इस मैच में सैमसन ने भी 28 रन बनाए थे। और दोस्तों ये मुकाबला राजस्थान की टीम काफी आराम से 9 विकेटों से जीत गई है, जो कि दोस्तों काफी बड़ी जीत हो चुकी है।